हेलो फ्रेंड्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Custard Apple यानी कि sitafal ki kheer. ये तो हम सब जानते हैं कि सीताफल बहुत ही टेस्टी होता है। इस क्रीमी और टेस्टी फ्रूट का कॉम्बिनेशन जब दूध के साथ किया जाए तो इसका टेस्ट कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है। यकीन मानिए, आप इस रेसिपी को जब एक बार ट्राई करेंगे तो बार-बार इसे बनाने को दिल चाहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। खीर बनाने के लिए हमें सबसे पहले सीताफल का पल्प अलग करना होगा, इसलिए हमने एक बोल पर इस तरह से छन्नी रख ली है और चम्मच की मदद से इसके सारे पल्प को हम इस छन्नी में निकाल लेंगे। अब हमें इसे चम्मच की मदद से क्रश करते हुए इसके पल्प को बीच से अलग कर लेना है। इसे चलाते रहेंगे, प्रेस करते रहेंगे और इस तरह से हमें इसे क्रश करते रहना है। आप देख सकते हैं कि इसमें से बीज अलग होने लगे हैं। इनको हम इसमें से निकाल लेंगे। अभी हमें इसे और क्रश करना है ताकि इसके सारे बीज अच्छे से अलग हो जाए। देखिए, इसमें से हमने सारे बीज निकाल लिए हैं। अब छन्नी में जो पल्प बचा है इसे भी हम बोल में ऐड कर लेंगे। इस तरह से हमने एक सीताफल का पल्प निकाला। देखिए, हमने मीडियम साइज़ के चार सीताफल लिए हैं। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम बाकी के सीताफल का पल्प इसी तरह से अलग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने चार मीडियम साइज़ के सीताफल का सारा पल्प अलग कर लिया है। खीर बनाने के लिए हमने एक हेवी बॉटम पैन में एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। इसे हम एक बार चला लेंगे और हाई फ्लेम पर हमें इस दूध में एक उबाल आने देना है। देखिए, हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के दौरान हमें इसे बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि दूध नीचे ना लग जाए। एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक दूध की आधी क्वांटिटी रिड्यूस ना हो जाए। और बीच-बीच में हमें इसे हर दो मिनट में चलाते रहना है ताकि दूध नीचे ना लगे। इस तरह से हम लो फ्लेम पर इसे चलाते रहेंगे और इसकी दीवारों पर जो मलाई लगी है उसे हम दूध में ऐड करते जाएंगे।
20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाने के बाद आप देख सकते हैं कि दूध की क्वांटिटी आधी हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे पाँच टेबलस्पून चीनी। देखिए, चीनी की क्वांटिटी आप अपने स्वाद के हिसाब से मेज़र कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगे कि सीताफल जो है वो थोड़े स्वीट होते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे dry fruits. Dry fruits आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी ऐड कर सकते हैं। हम इसमें दो टेबलस्पून बादाम और काजू ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे और फ्लेवर के लिए इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर। मिक्स कर लेंगे और चीनी को मेल्ट होने देंगे। देखिए, चीनी इसमें अच्छी तरह मेल्ट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे सीताफल का पल्प, जो हमने पहले से अलग करके रखा हुआ है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, गैस की फ्लेम को अभी हमने लो ही रखा है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। sitafal ki kheer बन चुकी है। इसका टेक्सचर देखिए आप, कितनी गाढ़ी और क्रीमी खीर बनकर तैयार हुई है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद दो से तीन घंटों के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। फिर हमें इसको सर्व करना है। बनी है ना बिल्कुल क्रीमी और टेस्टी sitafal ki kheer. वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इस रेसिपी को फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और हाँ, चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।